नमस्कार LEO LEO यानी SINGH राशि। मैं सुरेश गौड़ और आप देख रहे हैं ट्रिपल एस हिंदी टैरो, जो आपका अपना चैनल है, इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम LEO यानी SINGH राशि की जनरल लव रीडिंग करेंगे, जो जनरल होने के कारण ये सब पर सौ परसेंट रेजोनेट नहीं होती, जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो इसमें ये 11 APRIL से 17 APRIL के लिए वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी और इसमें दे, हम देखेंगे कि जो LEO के पर्सन हैं वो LEO के लिए क्या महसूस कर रहे हैं, वो उनसे क्या चाहते हैं। फिर हम देखेंगे कि LEO अपने पर्सन के लिए क्या महसूस करते हैं, वो उनसे क्या चाहते हैं। और 11 APRIL से 17 APRIL तक के लिए इस सिचुएशन का आउटकम क्या रहेगा। ये एक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग है। तो चलिए चलते हैं, देख लेते हैं कि LEO के पर्सन LEO के लिए क्या महसूस कर रहे हैं, वो उनसे क्या चाहते हैं। LEO अपने पर्सन के लिए क्या महसूस कर रहे हैं, वो उनसे क्या चाहते हैं और इस सिचुएशन का आउटकम क्या रहेगा। LEO के पर्सन महसूस कर रहे हैं कि अगर वो इस रिश्ते में एक बिगनिंग कर लेते हैं, एक शुरुआत कर लेते हैं, एक चाहे भले ही वो एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन फिर भी एक बच्चे की एनर्जी की तरह एक यंग एनर्जी के साथ मिलकर वो इस रिश्ते में एक बिगनिंग करते हैं, एक शुरुआत करते हैं, तो चाहे इसमें समय लग सकता है, लेकिन धीरे धीरे करके ये रिश्ता आगे बढ़ सकता है, इसमें खुशियाँ आ सकती हैं, ये रिश्ता आगे जाकर कामयाब हो सकता है। ऐसा वो फील कर रहे हैं, ऐसा वो महसूस कर रहे हैं अपने जो LEO के पर्सन है LEO के लिए। तो देखते हैं कि वो उनसे क्या चाहते हैं। वो LEO के पर्सन LEO से चाहते हैं कि वो उनके साथ कोई माइंड गेम ना खेले, उनके साथ कोई मैनिपुलेशन ना करें, और अगर उनके साथ कोई माइंड गेम खेल रहा है, कोई मैनिपुलेशन कर रहा है, तो वो उन लोगों को छोड़ दें, उन लोगों से दूर, उन लोगों से किनारा करें, क्योंकि इसमें काफ़ी लोग दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी पर्सन दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है कि कुछ लोग इस रिश्ते को उनकी पीठ पीछे उनको धोखा दे रहे हैं, उनकी पीठ में छुप छुरा घोंपने की कोशिश कर रहे हैं, इस रिश्ते को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो चाहते हैं कि वो उन लोगों को जाने पहचाने और उन लोगों से अगर उन लोगों के अगर वो LEO के पर्सन चाहते हैं कि अगर LEO के साथ कोई धोखा कर रहे हैं, उनके साथ चालबाजी कर रहे हैं, तो उन लोगों को छोड़ सकते हैं। और अगर LEO कोई चालबाजी कर रहे हैं, कोई धोखाधड़ी कर रहे हैं, कोई मैनिपुलेशन कर रहे हैं, तो वो उस चालबाजी को छोड़ें, उस धोखाधड़ी को छोड़ें, मैनिपुलेशन को छोड़ें और अभी वो चाहते हैं कि इस रिश्ते में काफ़ी मैनिपुलेशन चल रहा है, काफ़ी माइंड गेम चल रहे हैं, काफ़ी धोखाधड़ी चल रही है। तो वो चाहते हैं कि जब तक इस ये माइंड गेम मैनिपुलेशन ख़त्म नहीं हो जाते, सिचुएशन संभल नहीं जाती, इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। और अगर वो खुद इस रिश्ते में कोई माइंड गेम खेल रहे हैं तो भले ही चाहे फ़िलहाल के लिए वो जीत जाएँगे, लेकिन आगे जाकर उन्हीं को परेशानी, दुख, तकलीफ हो सकती है, आगे जाकर उन्हीं को धोखा इस रिश्ते में मिल सकता है। तो वो चाहते हैं कि ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, लॉयल्टी के साथ इस रिश्ते को अगर वो बढ़ाना चाहते हैं तो उनके साथ कोई धोखाधड़ी ना हो, कोई छल कपट ना हो। और अगर उनके साथ कोई खेल रहा है, धोखाधड़ी कर रहा है, तो उन लोगों को छोड़कर उस उनको उनकी जांच पड़ताल करके पॉजिटिव एनर्जी के साथ इस रिश्ते को आगे बढ़ाएं, या कोई राज, कोई मिस्ट्री, कोई रहस्य है तो उसको जाने पहचाने और तभी इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में सोचें। तो वो चाहते हैं कि अभी इस ये रिश्ता क्लियर नहीं हो रहा है, कुछ ना कुछ इसमें धांधलेबाजी है, कुछ धोखाधड़ी हो रहा है, कुछ माइंड गेम मैनिपुलेशन चल रहा है, तो वो चाहते हैं कि अभी इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। अभी जब तक ये माइंड गेम मैनिपुलेशन ख़त्म नहीं हो जाते, जब तक इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। तो LEO क्या महसूस कर रहे हैं? LEO महसूस कर रहे हैं कि जब से ये रिश्ता बना है, इस रिश्ते में कुछ ना कुछ वाद विवाद चल रहा है, कुछ ना कुछ उनसे छिपाया जा रहा है, धोखा दिया जा रहा है, कोई उनकी इज्जत नहीं कर रहा है, कोई उनकी भावनाओं को नहीं समझ रहा है, कोई उन पर विश्वास नहीं कर रहा है। हो सकता है कि पैसे को लेकर उनको कोई परेशानी, दुख, तकलीफ हो रही है। तो वो महसूस कर रहे हैं कि इस रिश्ते, जब से ये रिश्ता बना है, परेशानियां आ रही हैं, सिचुएशन ख़राब हो गई है, उन पर विश्वास नहीं हो रहा है, उनके साथ विवाद हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, तो वो इस लेकर, इस रिश्ते को लेकर काफ़ी चिंतित हैं, काफ़ी डरे हुए हैं और इस रिश्ते के बारे में वो अभी फ़िलहाल कोई डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, कोई कुछ मन नहीं है उनका, कुछ सोच नहीं पा रहे हैं। तो LEO उनसे क्या चाहते हैं? LEO चाहते हैं कि जब तक वो वो एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर लेते, इस रिश्ते में भरोसा नहीं हो जाता, जब तक ये मैनिपुलेशन माइंड गेम खेलने बंद नहीं हो जाते, तब तक वो चाहते हैं कि सही समय आने का, उचित समय आने का इंतज़ार किया जाए। जब, या हो सकता है कि जब तक वो इस सिचुएशन से बाहर निकलना चाहते हैं, इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाना चाहते, इस रिश्ते के बारे में सोचना नहीं चाहते, तो वो चाहते हैं कि इस रिश्ते के बारे में तभी सोचा जाए जब इस, इसका, इसमें माइंड गेम नहीं खेले जाएँगे, मैनिपुलेशन नहीं होगी, उनकी भावनाओं के साथ नहीं खेला जाएगा, उन पर विश्वास किया जाएगा, एक दूसरे को समझेंगे तो तभी इस सिचुएशन को आगे बढ़ाया जा सकता है। नहीं तो वो चाह रहे हैं कि इस रिश्ते के बारे में फ़िलहाल के लिए कोई बातें नहीं की जा, जानी चाहिए। इस रिश्ते के बारे में रुक कर ठहर कर सोच विचार करके ही जब सही समय हो, उचित समय हो, तभी इसके बारे में बातें करनी चाहिए। अभी बातें करने का ये सही समय नहीं है, उचित समय नहीं है, इसका वेट किया जाए, इंतज़ार किया जाए। तो इस रिश्ते की सिचुएशन क्या रह सकती है, इसका आउटकम क्या बता रहा है? इस सिचुएशन का आउटकम अच्छा, कुछ खास अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। दोनों तरफ से ही इस रिश्ते को लेकर डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं, एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं कि ये चीज़ें वो नहीं रही हैं जो पहले हुआ करती थी। वो काफ़ी चिंतित हैं, काफ़ी डरे हुए हैं और दोनों को ही चाहिए कि जो लोग, जो सिचुएशन, जो जगह, जो चीज़ें उनके लिए नहीं बनी हैं, जो चीज़ें उनको हर्ट कर रही हैं, दुख दे रही हैं, परेशानी दे रही है, उन चीज़ों को उन्हें छोड़ देना चाहिए। उस रिश्ते को छोड़ देना चाहिए, उसमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर वो ज़बरदस्ती आगे बढ़ते हैं तो आगे जाकर दुख तकलीफ़ें आ सकती हैं। भले ही ये रिश्ता छोड़ने में उनको अभी परेशानी आ रही है, फ़िलहाल दुख हो रहा है, लेकिन अभी छोड़ देने में ही इसमें भलाई है, क्योंकि उन चीज़ों को छोड़ने में ही भलाई है, सच्चाई है, ऑनेस्टी है। जो चीज़ें उनके लिए बनी ही नहीं है, जो रिश्ता उनके लिए बना नहीं है, जो लोग बने नहीं है, जो सिचुएशन, जो जगह नहीं बनी है, उन चीज़ों को, उन जगह को, उस सिचुएशन को, उस प्यार को उनको छोड़ने में ही भलाई है। तो ये सिचुएशन ठीक नहीं है, ये इसका आउटकम ठीक नहीं लग रहा है, तो ये रिश्ता उनके लिए ठीक दिखाई नहीं दे रहा है। अभी उन्हें रुकना चाहिए, ठहरना चाहिए, जब तक सही समय, सही सिचुएशन नहीं आ जाती, तो या फिर इस रिश्ते को छोड़कर उन्हें लाइफ में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करना ना भूलें, क्योंकि उससे मुझे काफ़ी हेल्प मिलती है, मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने में आसानी होती है। तो प्लीज़ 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 एक अच्छा कमेंट्स ज़रूर दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
हालाँकि ये रीडिंग काफ़ी नेगेटिव है, लेकिन ये आपके भले के लिए है। अगर ज़बरदस्ती आप इस रिश्ते में जाएँगे तो इसमें आगे जाकर आपको ही तकलीफ़ होगी। कम से कम जो ये 11 से 17 तारीख का समय है, इसमें तो कम से कम आपको आगे नहीं बढ़ना चाहिए। इसके बारे में आगे जाकर जब सही समय, उचित समय आए तो आप इसके बारे में सोच विचार कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्ते, thank you so much.